Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रीन हाउस प्रभाव। ठीक है, ये वीडियो रहेगी एमए क्लासेस के लिए, हिंदी में रहेगी पूरी की पूरी, और EVS जो टॉपिक है EVS से रिलेटेड है, इसको हम डिस्कस करते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव को। इससे प्रीवियस जो वीडियो हमने की थी अम्लीय वर्षा, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें उस पर। तो आज हम स्टार्ट करते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव। ग्रीन हाउस प्रभाव को हरित ग्रह ह्रास भी बोलते हैं, हरित ग्रह ह्रास भी बोलते हैं। ठीक है, इंग्लिश में बोलें तो greenhouse effect, ये भी लिखा मिलेगा। ठीक है, greenhouse effect, अदर नाम बोले तो ग्लास हाउस प्रभाव देखने को मिलता है। अब ये ग्रीन हाउस होता क्या है, सबसे पहले हम इसको ही डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि ग्रीन हाउस होता क्या है। हमने कहीं पे देखा होगा कि एक प्लास्टिक या फिर पॉलीथीन इस तरीके की कुछ रैपिंग करके एक इस तरीके का यूं घर बनाया होता है। ठीक है, यूं घर बनाया होता है। मोस्टली कैसा प्लास्टिक यूज किया जाता है उसमें, ग्रीन कलर का। ठीक है, ग्रीन कलर का प्लास्टिक यूज किया जाता है, बट कुछ जगह पे बिल्कुल वाइट कलर का यूज किया जाता है, या फिर ग्लास, कांच जिसको बोल देते हैं ग्लास, उसका यूज किया जाता है। अब ये क्या करता है ग्लास, या फिर हम इसको बोल देते हैं पॉलीथीन, प्लास्टिक रैपिंग होती है, इसके अंदर रखे होते हैं छोटे छोटे यूं प्लांट, यहाँ पे प्लांट रखे होते हैं ग्रीन हाउस के अंदर।
ठीक है, ये प्लांट्स इसके अंदर रहते हैं, पूरा का पूरा ये कवर होता है, एक छोटा सा इसका डोर होता है और बैक साइड में एक खिड़की रखी होती है जिसको बोलते हैं विंडो। विंडो इसी को बोलते हैं हम greenhouse. बट ये greenhouse प्रभाव नहीं है, अभी greenhouse प्रभाव को हम पढ़ेंगे आगे। इसी को बोलते हैं हम greenhouse. ये greenhouse करता क्या है, greenhouse का मेन काम क्या है? greenhouse जैसे ही बाहर से जो सनलाइट है, सनलाइट है वो बाहर से आ रही है यूँ, ये सनलाइट को इनसाइड ले लेते हैं, सनलाइट को अपने अंदर ले लेते हैं। अपने अंदर लेकर ये क्या कर देते हैं, उस ऊर्जा को जो सन से ऊर्जा आ रही है उस ऊर्जा को ये अपने अंदर क्या करके रख लेंगे, स्टोर करके रख लेंगे, ठीक है, बचा के। उस ऊर्जा को क्या कर लेते हैं, ये पैक कर लेते हैं, पैकिंग फॉर्म के अंदर रख लेते हैं। और उस ऊर्जा को पैक करके ये यहाँ का जो तापमान है, तापमान है कुछ हद तक इसको बढ़ा देते हैं, इस तापमान को कुछ हद तक बढ़ा देते हैं ताकि पौधे क्या रहें, उस तापमान में स्टेबल रहें, अच्छे से ग्रो कर पाएं, ना तापमान गिरे ना तापमान बढ़े। तो ये क्या कवरिंग क्या काम करती है, सुनो, ये कवरिंग क्या काम करेगी, पूरा ध्यान से सुनना इसको। ये कवरिंग क्या काम करेगी, इस कवरिंग के भी दो तीन काम होते हैं, इस कवरिंग के भी दो तीन काम होते हैं। एक तो तापमान का नियंत्रण रखती है, एक तापमान का नियंत्रण रखती है, दूसरा बीमारियों से बचाती है, कोई भी पौधा है उसको बीमारियों से बचाती है, तीसरा इंसेक्ट, कीटों से सुरक्षा। अब कोई पौधा है उसकी कीटों से सुरक्षा करना भी किसका काम है, इस पूरी कवरिंग का काम बन जाता है, ठीक है। अगर हम घर के अंदर रह रहे हैं, बाहर कोई धूल वगैरह जो मिट्टी वगैरह उड़ रही है वो हमारे ऊपर नहीं गिर सकती, हम पूरी तरीके से प्रोटेक्ट हैं। बाहर से जो धूप आ रही है, चिलचिलाती धूप, वो भी हमारे ऊपर नहीं गिरेगी। तो ऐसा ही काम कौन कर रहा है, इसको कौन दे रहा है, ये रैपिंग दे रही है। तो ये रैपिंग किसका काम कर रही है, greenhouse का काम कर रही है। इस रैपिंग को ही बोल देते हैं हम greenhouse, परत, चद्दर, ठीक है, कुछ भी नाम ले सकते हैं, बट मेनली इसको क्या बोला जाता है, ग्लास हाउस हरित गृह या फिर greenhouse, ठीक है। तो ये greenhouse क्या काम करता है? ये काम करता है एक पौधे के लिए, एक पौधे को बचा के रखता है, इस पौधे का मेंटेन रखता है और अंदर का तापमान बढ़ा देता है। अंदर का तापमान क्या करता है? बढ़ा देता है। अगर सीधा ही सन के कांटेक्ट में रहेगा तो पौधे का चांस रहेगा कि वो पौधा ग्रो नहीं कर पाया। कई कई बार क्या होता है, बहुत सारे पौधे मर जाते हैं। तो ऐसे पौधे को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, उनको greenhouse में ग्रो करवाते हैं ताकि वो पौधे जो उनका सीजन नहीं है उस टाइम पे भी उनको ग्रो करवाया जा सके। तो इसकी भी हिस्ट्री है greenhouse की भी। टी से कुछ नाम है, ब्रिटेन के किंग, ब्रिटेन के राजा थे। खीरे खाने का बहुत ज़्यादा शौक था उनको, ठीक है। ब्रिटेन के राजा थे, उनको खीरे खाने का नाम टी से रहेगा, टोलस्टॉय है शायद, ऐसा कुछ नाम है, नाम मेरे को ध्यान नहीं है, देख लेना आप, ठीक है। उनको खीरे खाने का शौक था, तो उनके खीरे खाने की इस चाहत ने, क्योंकि हर समय तो हम खीरे को पैदा नहीं कर सकते, एक सीजन आता है ठंड का, उसके अंदर ही हम खीरे को पैदा कर सकते हैं। तो उनकी इस खीरे खाने की चाहत में जो उनके कर्मचारी थे, कर्मचारी उनको खीरा ग्रो करवा के देते थे। कैसे? इसी तकनीक से। एक यही तकनीक थी जिससे वो खीरे को ग्रो करते थे। तो यहां से धीरे-धीरे greenhouse की शुरुआत हुई, ब्रिटेन से ही greenhouse की शुरुआत हुई। अब पढ़ते हैं हम greenhouse effect, greenhouse प्रभाव। जैसे मैंने बताया, बस इसी को इसी तरीके से हम समझेंगे। greenhouse प्रभाव, जैसे मैंने बताया कि एक पौधा है, पौधे के लिए ऊपर की जो परत है वो greenhouse का काम करती है। ऐसे ही हमारी जो पृथ्वी है, ठीक है, ऐसे ही हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर 300 किलोमीटर तक लगभग, ठीक है, पृथ्वी के ऊपर लगभग 300 किलोमीटर तक, जो 300 किलोमीटर की लेयर है, नीचे से दिखाई नहीं दे रहा है, 300 किलोमीटर की जो लेयर है, ये लेयर, ये लेयर भी अलग-अलग डिवाइडेड है। फर्स्ट वाले को बोलते हैं क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, ठीक है, अलग-अलग लेयर आ जाती हैं। जो हमें एक लेयर देखने को मिलती है यहाँ पे इस मंडल में, समताप मंडल, ठीक है, 12 से 50 किलोमीटर के लगभग होता है समताप मंडल। इस लेयर में यहाँ पे हमें एक लेयर देखने को मिलती है, ओजोन लेयर। ये लेयर क्या करती है, सन से आने वाली या एटमॉस्फेरिक लेयर, हम पूरी की ही बात करेंगे, ये पूरी की पूरी मिला के क्या बन जाती है, एक एटमॉस्फेरिक लेयर, एटमॉस्फेरिक लेयर। बाहरी आवरण, पृथ्वी का जो बाहरी आवरण है, एक आवरण बन गया, बीच में क्या है, पृथ्वी है, ठीक है, इस पृथ्वी के चारों ओर एक आवरण बन गया। अब जो ये बा-, बाहरी आवरण बन गया, तो ये सन से आने वाली जो किरणें हैं, ये सन है, सन से आने वाली इन किरणों को सन जब सीधी किरणें छोड़ता है ना, तो बहुत खतरनाक किरणें होती हैं, जिसको हम बोलते हैं यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज, पैराबैंगनी किरणें, पैरा बैंगनी किरणें। ये तो सब हमने बचपन में पढ़ा हुआ है, ठीक है, फिफ्थ या सिक्स्थ क्लास में, कि सन से आने वाली पैराबैंगनी किरणों को जो हमारी ओजोन लेयर है, यहाँ पे ये ओजोन प्रेजेंट है, ओजोन लेयर है, वो क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब, सोख लेती है और हमारे पास जो धूप है उसको शुद्ध करके भेजती है। इतना हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है, तो इस बात की हम चिंता नहीं करेंगे। और कुछ पैराबैंगनी किरणें हैं जो इससे रिफ्लेक्ट होके वापस मुड़ जाती हैं, पैराबैंगनी किरणें हैं इससे रिफ्लेक्ट होके वापस मुड़ जाती हैं। अबाउट टू 95% तक ये क्या करता है, पैराबैंगनी किरणों को वापस भेज देता है। एटमॉस्फेयर पैराबैंगनी किरणों को वापस भेज देता है और कुछ जो यूवी रेज आ रही हैं उनको एब्जॉर्ब कर लेता है। कुछ यूवी रेज आ रही हैं उनको क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब करने का काम करेगा। अब इनको एब्जॉर्ब कर लेगा तो यहां पे कुछ गैसेस घूम रही हैं। जो एटमॉस्फेयर हमारा बना हुआ है पूरा का पूरा, वहां पे कुछ गैसेस घूम रही हैं, अलग-अलग टाइप की गैसेस घूम रही हैं, ठीक है, अलग-अलग टाइप की गैसेस घूम रही हैं। ये गैसेस, एटमॉस्फेयर किसका बना हुआ है, अलग-अलग टाइप की गैसेस का बना हुआ है। तो ये गैसेस क्या करती हैं, ये गैसेस आ रही इस हीट को, आ रही इस ऊर्जा को, ऊर्जा को एब्जॉर्ब, सोख लेती हैं और सोखने के बाद हमारी जो अर्थ है, हमारी जो पृथ्वी है, उसके टेम्परेचर को बढ़ा देते हैं। उसके टेम्परेचर को क्या करती हैं, बढ़ा देती हैं। हमारी जो पृथ्वी का तापमान है, तापमान को बढ़ाती है, पृथ्वी के तापमान को बढ़ाती है, पहला काम।
इसी के कारण धरती पर जीवन संभव होता है। अब आप कहोगे सर आप ये कैसे कह सकते हो कि धरती पर इसी के कारण जीवन संभव होता है? अगर हम बात करें, अगर ये लेयर ना होती तो हमारी पृथ्वी का जो न्यूनतम टेम्परेचर है, न्यूनतम तापमान है, वो माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस होता। ये याद रखना, माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस होता। परंतु आज इस एटमॉस्फेरिक लेयर होने के कारण हमारी पृथ्वी का तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक मेंटेन रहता है, पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक के नियंत्रण में रहता है। ठीक है, पंद्रह डिग्री सेल्सियस के नियंत्रण में रहता है। यह आया समझ में? इसीलिए हमारी जो पृथ्वी है इसके ऊपर जीवन संभव है, इसीलिए पृथ्वी पर जीवन संभव है। किसके कारण? एटमॉस्फेयर के कारण, ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण। ठीक है, ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण ही पृथ्वी के ऊपर जीवन संभव है। अगर ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं होता तो पृथ्वी का टेम्परेचर माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस होता, और ग्रीन हाउस प्रभाव है इसी के कारण पंद्रह डिग्री सेल्सियस। वही डायग्राम दोबारा क्रिएट करते हैं, फिर बनाते हैं पृथ्वी। अब बनाते हैं हम एटमॉस्फेयर। इस बार मैं एटमॉस्फेयर थोड़ा सा बड़ा बना रहा हूँ। ठीक है, इस एटमॉस्फेयर में गैसें प्रेजेंट हैं। वो गैसें क्या कर रही है? सन से आने वाली जो ऊर्जा है उसको एब्जॉर्ब करने का काम कर रही है। ये गैसें क्या कर रही है? सन से आने वाली ऊर्जा उसको एब्जॉर्ब करने का काम कर रही है। ग्रीन हाउस इफेक्ट को कौन-कौन सी गैसें बढ़ाती हैं उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो मैं नाम लूंगा कार्बन डाइऑक्साइड का। कार्बन डाइऑक्साइड, फिर आता है C F C chlorofluorocarbon, S O two, N two O, वाष्प, मीथेन, ठीक है, और इसके अलावा ओजोन ओ थ्री। सभी गैसें हो गई। ये गैसें क्या करती हैं? ये ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाती है। ये गैसें क्या करती है? ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाती है, ग्रीन हाउस प्रभाव को इंक्रीज करती है। इस ग्रीन हाउस प्रभाव को इंक्रीज करने में सबसे ज्यादा योगदान अगर किसी गैस का है तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड इस गैस का सबसे ज़्यादा योगदान है greenhouse को बढ़ाने में। पिछले कुछ सालों में बात की जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो योगदान है greenhouse बढ़ाने में 40% तक और इंक्रीज हुआ है, 40% और बढ़ा है, जिसके कारण हमारे Green House Effect में इजाफा हुआ है। मतलब हमारी धरती का टेम्परेचर है वो बढ़ा है, कम नहीं हुआ। धरती का टेम्परेचर है वो बढ़ा है, कम नहीं हुआ। इसके अलावा बहुत सारी फैक्ट्रियां, फैक्ट्रियां इन्होंने कार्बन डाइऑक्साइड का जो प्रोडक्शन है, उत्सर्जन है, उसको 100% तक बढ़ा दिया है। कार्बन डाइऑक्साइड का जो उत्सर्जन है उसको 100% तक बढ़ा दिया है। थोड़ा सा साफ लिखते हैं। इन फैक्ट्रियों के कारण 100% तक कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन बढ़ा है। अब एक चीज देखी जाए तो जो वीनस है, मैं बताता हूं, ये अब आपको पूरा समझ में आएगा कि कार्बन डाइऑक्साइड कितनी गर्म है और कार्बन डाइऑक्साइड ही क्यों Green House Effect को इंक्रीज कर रही है। अब पूरा समझ में आएगा। कार्बन डाइऑक्साइड 97.5% तक प्रेजेंट है वीनस पर, CO2, और इसी कारण जो वीनस का टेम्परेचर है 467 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। अब 467 डिग्री सेल्सियस कितना गर्म होगा? बहुत ज़्यादा गर्म होता है, बहुत ज़्यादा गर्म होता है। मतलब जलता हुआ कागज़ चला जाए तो कागज़ का धुआं के सिवा कुछ नहीं मिलेगा, धुआं भी नहीं दिखेगा, इतना गर्म होता है 467 डिग्री सेल्सियस। 100 डिग्री टेम्परेचर पे भी हम अगर हाथ लगा लें तो एकदम फास्ट पीछे हटाना पड़ता है। तो ये तो 467 डिग्री सेल्सियस है, बिल्कुल खोलती हुई आग जिसको हम बोल सकते हैं। और क्यों है? क्योंकि उसके ऊपर इतनी कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है। अब पिछले कुछ सालों में, 15 सालों की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड हमारी अर्थ के ऊपर 40% तक बढ़ी है और फैक्ट्रियों के कारण 100% तक बढ़ी है, जिसके कारण Green House Effect भी बढ़ा है, इसका टेम्परेचर भी बढ़ा है। और पिछले कुछ सालों में जो अर्थ का टेम्परेचर है वो 10 डिग्री सेल्सियस तक इंक्रीज हुआ है, 10 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा है। धरती का जो तापमान है 10 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा है। और आगे आने वाले आगे आने वाले 10 या 15 साल में, ये तो परसेंटेज बार बार लिख लेता हूँ, 10 या 15 साल में 5 डिग्री सेल्सियस और इंक्रीज होने की संभावना है। ठीक है, 5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर और इंक्रीज होने की संभावना है। क्यों? क्योंकि पिछले कुछ सालों में इतना बढ़ा है तो आगे आने वाले सालों में भी इतना बढ़ सकता है। ये एक अंदाज़ा है। क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि पेड़ लगातार काटे जा रहे, लगातार पेड़ों की कटाई की जा रही है। पेड़ों के बारे में कोई नहीं सोचता। मनुष्य को रहने के लिए क्या चाहिए? घर बनाए जा रहे हैं, फैक्ट्रियों का निर्माण किया जा रहा है, फैक्ट्रियों का निर्माण किया जा रहा है, सड़कों का निर्माण किया जा रहा है। परंतु इन सब चीज़ों के कारण हम एक अच्छे पर्यावरण का निर्माण नहीं कर पा रहे हैं, एक अच्छे पर्यावरण का निर्माण नहीं कर पा रहे हैं। ये सब चीज़ें हमारे पर्यावरण के ऊपर नेगेटिव, ऋणात्मक इफेक्ट डाल रही हैं, ऋणात्मक प्रभाव डाल रही हैं। क्योंकि ऐसा करने से लगातार जो CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड है वो 40% और 100% तक इंक्रीज हुई है, परंतु वीनस की तरह नहीं है। हम भाग्यशाली हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है, हम भाग्यशाली हैं कि हमारी पृथ्वी पर जो 40% तक कार्बन डाइऑक्साइड है वो पेड़ पौधे सोख लेते हैं, पेड़ पौधे सोख लेते हैं, पेड़ पौधे ले लेते हैं। ठीक है, पेड़ अपना भोजन बनाते हैं जिससे वो O2 का उत्सर्जन करते हैं, O2 निकालते हैं। और O2 कैसी होती है? ठंडी होती है नेचर में। O2 कैसी होती है नेचर में? ठंडी होती है। कार्बन डाइऑक्साइड कैसी होती है? गर्म होती है।
तो ये हम बहुत ही भाग्यशाली हैं कि हम पृथ्वी पर रह रहे हैं। अगर वीनस पर होते तो उसका टेम्परेचर और बढ़ जाता। कुछ सालों में 15 डिग्री सेल्सियस तो बढ़ा ही है, 10 डिग्री सेल्सियस तो बढ़ा ही है, ठीक है, ये कुछ और बढ़ जाता और हम इसको सहन नहीं कर पाते, सहन नहीं कर सकते थे। अगर पेड़ पौधे नहीं होते ना तो हमारी पृथ्वी पर हम टेम्परेचर को बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाते, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हमारी पृथ्वी के टेम्परेचर को इतना बढ़ा देती है, एकदम से इतना बढ़ा देती है कि जलवायु परिवर्तन भी हमें देखने को मिलता है। वैसे हम जलवायु के परिवर्तन को कभी देख नहीं सकते, हम जलवायु के परिवर्तन को कभी देख नहीं सकते। अगर हम पहले की बात करें तो पहले हमारी अर्थ का मैक्सिमम टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस तक हुआ करता था। मैक्सिमम टेम्परेचर इतना नोट किया गया था, 33 बोल सकते हैं। परंतु आज हम नोट कर रहे हैं 45 डिग्री सेल्सियस भी नोट कर रहे हैं, जो क्या हुआ है 10 डिग्री सेल्सियस का इसमें इजाफा हुआ है, हम बोल सकते हैं। तो पिछले कुछ सालों में हुआ है। एक चीज और है, छोटा सा टॉपिक, एक होता है मौसम और एक है जलवायु, दोनों में बहुत अंतर है। इसकी गति धीमी होती है, बहुत धीमी होती है, लगभग 20 सालों में बहुत बड़ा चेंज कर जाए तब भी हमें पता नहीं चलता, हमें पता नहीं चलेगा। जलवायु में परिवर्तन आना बहुत धीमी प्रोसेस है, बहुत धीमा काम है, ठीक है। हमें पता भी नहीं चलेगा कि जलवायु में परिवर्तन आ रहा है, क्योंकि हम अपने आप को उसके अनुसार ढाल लेते हैं, उसी जलवायु के अनुसार हम अपने आप को ढाल लेते हैं। परंतु मौसम, मौसम के अंदर अगर चेंज आता है, मौसम में बदलाव आता है तो हमें सीधा पता लगता है। ठंड आएगी तो हमें पता लग जाता है, गर्मी आती है तो हमें डायरेक्टली पता लगता है, अगर कहीं पे बारिश हो रही है तो हमें पता लगता है। ये है मौसम के चेंज। अगर कहीं मौसम में चेंज आता है तो हमें पता लगता है, परंतु जलवायु में परिवर्तन का हमें जरा भी अंदाज़ा नहीं लग पाता और हम उसी के अनुसार अपने आप को ढालते हुए चले जाते हैं, उसी के अनुसार अपने आप को ढालते हुए चले जाते हैं। तो इसको बोलते हैं हम जलवायु परिवर्तन। और यही जलवायु परिवर्तन किसके लिए जिम्मेवार है? पिछले दिनों या पिछले कुछ सालों में जो 10 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर बढ़ा है, आज तक हम उसको फील ही नहीं कर पाए, अनुभव हुआ ही नहीं हमें कभी, क्योंकि हम धीरे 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 अपने आप को उसी के अनुसार ढालते चले गए।
अब हम बात करते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए मेनली जो गैसें हैं, कौन-कौन सी गैसें रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, उत्तरदायी कौन-कौन सी गैसें होंगी। सबसे पहले तो कार्बन डाइऑक्साइड, जो हमारे गैर परंपरागत, परंपरागत, परंपरागत चूल्हे हैं वो जलते हैं, या फिर पेट्रोलियम जो अंधाधुंध आज जलाया जा रहा है वो इसके लिए जिम्मेवार है। जो पशुपालन करता है, पशुपालन या हम बोल देते हैं डेयरी, वो सबसे ज़्यादा मीथेन गैस का उत्पादन करते हैं। जो पशुपालन करते हैं या डेयरी करते हैं वो सबसे ज़्यादा मीथेन गैस का उत्पादन करते हैं। इसके अलावा रेफ्रिजरेटर है, रेफ्रिजरेटर, फ्रिज, एसी, इनके अंदर सीएफसी डाला जाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सबसे ज़्यादा उत्तरदायी गैस है ये। ये कार्बन से भी हजार गुना, हजार गुना नुकसान पहुंचाती है, कार्बन से ज़्यादा हजार गुना नुकसान पहुंचाती है, ठीक है। अब जैसे ही बढ़ रहे हैं हमारी पृथ्वी के ऊपर ग्रीन हाउस इफेक्ट का काम कर रहे हैं। वैसे तो ग्रीन हाउस इफेक्ट हमें मंगल, मंगल ग्रह, शुक्र ग्रह, टाइटेनियम, इनके ऊपर भी देखने को मिलता है, परंतु जो हमारी पृथ्वी के ऊपर ग्रीन हाउस इफेक्ट है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। और ऐसा हुआ तो हमारी पृथ्वी का जो नॉर्मल टेम्परेचर है, ठीक है, स्वाभाविक तापमान है, उससे ज़्यादा अगर तापमान हुआ, उससे ज़्यादा अगर तापमान होगा तो जितनी भी ग्लेशियर, ग्लेशियर बर्फ है, बर्फ है वो पिघल जाएगी, ग्लेशियर बर्फ पिघल जाएगी। जो नीचे के, नीचे के देश हैं या समुद्र के किनारे जो देश हैं वो क्या हो जाएंगे, बिल्कुल डूब जाएंगे, जिससे पूरी की पूरी जो वनस्पति है वो खराब हो जाएगी। पूरी की पूरी वनस्पति, पूरे के पूरे जो जीव जंतु है वो सब डूब जाएंगे, सब कुछ खराब हो जाएगा। किसके कारण? एक तापमान के इंक्रीज होने के कारण। इसके अलावा हम बात कर रहे थे जलवायु परिवर्तन में, जलवायु परिवर्तन के कारण। तो जलवायु परिवर्तन के कारण भी हमें बहुत सारे कारण देखने को मिलते हैं। पिछले सालों में मैंने बताया कि 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ा है और आगे आने वाले 2030 तक 5 डिग्री सेल्सियस और बढ़ जाएगा। तो ये जलवायु परिवर्तन हो रहा है, इसके कारण हमें बहुत सारे ऊटपटांग हरकतें प्रकृति के अंदर देखने को मिलती है, जिसको हम बोल देते हैं टेढ़ी मेढ़ी हरकतें। प्रकृति भी कुछ ऐसा करती है, जैसे रेगिस्तान में बाढ़ का आना, रेगिस्तान में बाढ़, अगर बारिश का सीजन भी नहीं है तब भी बारिश हो सकती है, इसी के कारण, जलवायु परिवर्तन के कारण ही, ठीक है। समुंदर में लहरों का उतार चढ़ाव, इसका भी एक समय होता है, परंतु जलवायु परिवर्तन के कारण इनका भी नहीं पता लगता, लहरें कितनी बड़ी आ रही हैं, उतार चढ़ाव ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। और ज्वालामुखी का फटना, ज्वालामुखी का फटना भी इनके ऊपर डिपेंड है। धीरे धीरे जलवायु परिवर्तन के कारण ही बहुत सारे नुकसान हैं, जैसे द्वीपों का खिसकना। द्वीप हैं, पहले जो द्वीप थे हमारे पास-पास हुआ करते थे, बिल्कुल पास-पास, बट अब धीरे-धीरे जलवायु परिवर्तन के कारण पृथ्वी का जैसे टेम्परेचर बढ़ा है, द्वीप खिसक के एक दूसरे से दूर चले गए, जिससे वनस्पतियों के ऊपर भी इफेक्ट पड़ता है और हमारे ऊपर भी इफेक्ट पड़ता है। तो ये तो नुकसान है ग्रीन हाउस प्रभाव के। ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण फायदे क्या होते हैं? पहला फायदा है ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण जो हमारी पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी का तापमान नियंत्रण में रहता है, ठीक है। ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण ही सूर्य से आने वाली जो यूवी रेज हैं, यूवी किरण है, उनको अवशोषित किया जा सकता है, किया जा सकता है। ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण आज हम देखते हैं पृथ्वी के ऊपर जल, पृथ्वी के ऊपर जो जल है वो हमें तीन अवस्थाओं में मिलता है, ठीक है। बचपन में हमने पढ़ा था ना, जल को नटवर बोलते हैं। पृथ्वी के ऊपर जो जल है वो हमें तीन अवस्थाओं में मिलता है। तो जल की या पानी की अवस्थाएं भी इसी प्रभाव के कारण, कारण देखने को मिलती है। ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण ही जल की अवस्थाएं भी हमें देखने को मिलती है। इसी प्रभाव के कारण पृथ्वी पर ऋतुएं बनना संभव है। पृथ्वी के ऊपर अगर ऋतुएं बनेगी तो इसी प्रभाव के कारण ही बनेगी। ठीक है, ये कहा था कि पृथ्वी का तापमान नियंत्रण में रहता है, परंतु पृथ्वी के तापमान को नियंत्रण करने में मदद कौन करता है? ग्रीन हाउस प्रभाव। पृथ्वी के तापमान को नियंत्रण में रखता है। अगर पृथ्वी का पृथ्वी का तापमान नियंत्रण में रहता है तो ये पृथ्वी के तापमान को नियंत्रण में रखता है। तो ये है ग्रीन हाउस प्रभाव। ये हो चुका है हमारा ग्रीन हाउस प्रभाव बिल्कुल कंप्लीट। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करें।